Friend welcome to back our YouTube channel. Friend कैसे हो? आई होप सब लोग अच्छे हैं। मैं फिर से एक ज़बरदस्त जॉब का रिक्वायरमेंट लेके आ गई हूँ। TATA STEEL की तरफ से जॉब का रिक्वायरमेंट लेके आ गई हूँ। बल्क में तुमको बेसिकली हायरिंग देखने को मिलेगा, बहुत ज़्यादा ही वैकेंसीज निकल के आ रहे हैं। वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड प्लस यहाँ पे वैकेंसीज देखने को मिलेगा। परमानेंट नौकरी होने वाले हैं, सो जॉब लग जाएगा तो परमानेंट बेसिस ही तुम्हारा सिलेक्शन होगा। नेक्स्ट जो पॉइंट है यहाँ पे बेसिकली तुम्हारा जो जॉब का रिक्वायरमेंट आ रहा है, जिन लोग डिप्लोमा होल्डर भी अप्लाई कर सकते हो, इंजीनियरिंग डिग्री होल्डर के लिए भी वैकेंसीज है। नेक्स्ट जो पॉइंट है, ग्रेजुएशन कंप्लीट किया तो अप्लाई कर सकते हो, देन एम बी ए कंप्लीट किया तो अप्लाई कर सकते हो। ओके, सो ऐसा करके बेसिकली बहुत ज़्यादा ही वैकेंसीज निकल के आ रहे हैं। नेक्स्ट जो पॉइंट है बेसिकली ऑल ब्रांच यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। Okay, civil, mechanical, electrical, computer science, any branch apply कर सकते हो, सो दिक्कत वाली बात नहीं है। ओके, अलग अलग पोस्ट के लिए भी यहाँ पे वैकेंसी से निकल के आ रहे हैं, बहुत ज़्यादा ही वैकेंसी से निकल के आ रहे हैं, इसीलिए मैं वीडियो बना रही हूँ। सो प्यारा सा लाइक कर देना, मेरा टारगेट है फाइव हंड्रेड प्लस तो लाइक चाहिए फॉर दिस वीडियोस के लिए, क्योंकि मैं बहुत मेहनत से बनाती हूँ फ्रेंड। और यहाँ पे तुम्हारे जो नोटिफिकेशंस आ रहे हैं, तुरंत नोटिफिकेशंस आ रहे हैं, सो इसीलिए मैं वीडियो बना रही हूँ। सो लाइक कर देना, क्योंकि जितना ज़्यादा लाइक मिलेगा उतना ज़्यादा मोटिव मिलेगा, तब अच्छा अच्छा जॉब का रिक्वायरमेंट लेके आऊँगी। सो लेट नहीं करना है, सो डिटेल्स में देखना है। चलो लेट स्टार्ट। करने से पहले एक चीज़ मैं बता देना चाहता हूँ, this is my YouTube channel job go for you. जिन लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो, यहाँ पे जो रेड कलर का दिखाई देगा यहाँ पे जाके क्लिक कर देना। इसमें क्या होगा, तुम्हारा सब्सक्राइब हो जाएगा। आफ्टर दैट यहाँ पे जो बेल आइकॉन है यहाँ पे जाके क्लिक करके उसके बाद तुम्हारा जो ऑल है यहाँ पे जाके क्लिक कर देना। इसमें क्या होगा, तुम्हारे सारे नोटिफिकेशन तुमको दिखाई देगा, जितने सारे मैं वीडियो अपलोड करेंगे सारे नोटिफिकेशन तुमको दिखाई देगा। ओके फ्रेंड, बेसिकली ये तुम्हारा नोटिफिकेशन है। पोजीशंस के बारे में देखेंगे तब तुम्हारा असिस्टेंट मैनेजर के लिए बेसिकली वैकेंसीज निकल के आ रहे हैं, बट अलग अलग डोमेन के लिए वैकेंसीज है। जैसा एडमिनिस्ट्रेशन के लिए देखेंगे तब तुम्हारा एनी ब्रांच अप्लाई कर सकते हैं, डिग्री और डिप्लोमा कंप्लीट किया तो अप्लाई कर सकते हो, ग्रेजुएशन भी कंप्लीट किया तो अप्लाई कर सकते हो, पोस्ट ग्रेजुएट भी अप्लाई कर सकते हो, प्रॉब्लम नहीं है, एमबीए वाले भी अप्लाई कर सकते हो। कॉर्पोरेट ऑडिट के लिए भी बेसिकली यहाँ पे डिग्री और डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग अप्लाई कर सकते हो, एनी ब्रांच अप्लाई कर सकते हो, सो दिक्कत वाली बात नहीं है। इलेक्ट्रिकल मेंटेनेंस के लिए basically full time degree holder apply कर सकते हो, डिप्लोमा होल्डर भी अप्लाई कर सकते हो। इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स और इंस्ट्रूमेंटेशन ब्रांच एलिजिबल है। ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट के लिए भी सेम बात बोल रहे हैं, जैसा डिप्लोमा और इंजीनियरिंग डिग्री होल्डर अप्लाई कर सकते हो, एनी इंजीनियरिंग ब्रांच अप्लाई कर सकते हो, पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री और पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा भी अप्लाई कर सकते हो, एमबीए वाले भी अप्लाई कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पे मेंशन कर दिया। लॉजिस्टिक एंड सप्लाई चेन के लिए भी सेम बात बोल रहे हैं, डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग और graduate in any discipline apply कर सकते हो, सो एनी ब्रांच अप्लाई कर सकते हो। ओके, नेक्स्ट जो पॉइंट है मार्केटिंग एंड सेल्स के लिए भी एनी ब्रांच अप्लाई कर सकते हो, डिग्री और डिप्लोमा होल्डर एलिजिबल है। ओके, मैकेनिकल मेंटेनेंस के लिए यहाँ पे मेंशन कर दिया, बेसिकली यहाँ पे डिप्लोमा और डिग्री होल्डर अप्लाई कर सकते हो, बट ब्रांच जो होना चाहिए मैकेनिकल और इंडस्ट्रियल और प्रोडक्शंस डिपार्टमेंट में। प्रोक्योरमेंट के लिए भी बेसिकली यहाँ पे डिप्लोमा होल्डर भी अप्लाई कर सकते हो, degree in engineering any discipline apply कर सकते हो, एनी ब्रांच अप्लाई कर सकते हो, सो दिक्कत वाली बात नहीं है।
IT के लिए भी वैकेंसीज है यहाँ पे basically so post graduate diploma in engineering apply कर सकते हो, एम ई और एम टेक कंप्लीट किया तो अप्लाई कर सकते हो, full time engineering degree holder भी एलिजिबल है। सेफ्टी के लिए भी बेसिकली यहाँ पे बता दिया, इंजीनियरिंग डिग्री होल्डर भी अप्लाई कर सकते हो, डिप्लोमा होल्डर भी अप्लाई कर सकते हो, एनी डिसिप्लिन अप्लाई कर सकते हो, सो दिक्कत वाली बात नहीं है। ऐसा करके सिक्योरिटी के लिए भी वैकेंसीज है। ओके, नेक्स्ट जो पॉइंट है यहाँ पे इंपॉर्टेंट जो पॉइंट है यहाँ पे बता दिया। सो यहाँ पे बोल रहे हैं जैसा TATA STEEL का जिन लोग परमानेंट एम्प्लॉय है J B A and J B B grade का, सो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं और एक्सपीरियंस भी होना चाहिए। सेकंड जो पॉइंट है यहाँ पे बेसिकली जिन लोग पार्ट टाइम कोर्स किए और डिस्टेंस एजुकेशन प्रोग्राम किए तो एलिजिबल नहीं है। सो यहाँ पे बेसिकली बता दिया full time qualification is eligible for this vacancies. Okay, first जो पॉइंट है बेसिकली TATA STEEL का एम्प्लॉय का जो J B A and J B grade का है अप्लाई कर सकते हैं। सेकंड जो पॉइंट है यहाँ पे basically full time qualifications eligible, यहाँ पे फुल टाइम क्वालिफिकेशंस तुम्हारे पास होना चाहिए। सो पार्ट टाइम और डिस्टेंस एजुकेशन प्रोग्राम यहाँ पे एलिजिबल नहीं है। नेक्स्ट जो पॉइंट है एक्सपीरियंस के बारे में बता दिया, जैसे यहाँ पे बी ई बी टेक और M E M tech complete किया हो तो थ्री इयर्स तुम्हारे पास एक्सपीरियंस होना चाहिए TATA STEEL के तरफ से और TATA STEEL और T S B S L. Okay, next जो पॉइंट है एम्प्लॉय जिन लोग TATA STEEL में डिप्लोमा और पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री कंप्लीट करना चाहिए, फाइव इयर्स तुम्हारे पास एक्सपीरियंस होना चाहिए इन TATA STEEL और T S B S L. Next जो पॉइंट है यहाँ पे बेसिकली डिप्लोमा होल्डर के लिए भी बता दिया, जैसा तुम्हारा फाइव इयर्स तुम्हारे पास एक्सपीरियंस होना चाहिए TATA STEEL और D S L B S L. Okay, next जो पॉइंट है यहाँ पे बेसिकली सिलेक्शन प्रोसीड्योर के बारे में देखेंगे तब तुम्हारा रिटन टेस्ट होगा डोमेन। ओके, अपना डोमेन में तुम्हारा बेसिकली रिटन टेस्ट होगा, देन तुम्हारा असेसमेंट होगा, देन तुम्हारा इंटरव्यू होगा। सो, यहाँ पे सारे जितने सारे रिटन टेस्ट होगा, रिटन टेस्ट जो बेसिकली होगा तुम्हारा ऑनलाइन मोड में, क्योंकि यहाँ पे मेंशन कर दिया, ठीक है, यहाँ पे मेंशन कर दिया जो रिटन टेस्ट होगा बेसिकली तुम्हारा ऑनलाइन मोड में। ओके, और सिक्योरिटी डोमेन के लिए बेसिकली फिजिकल टेस्ट होगा। Okay, physical test will be conducted. Okay, जो पॉइंट है सिलेक्टेड कैंडिडेट को ऑनलाइन असेसमेंट का लिंक भेज देगा। ओके, और यहाँ पे बेसिकली ट्रेनिंग प्लेसमेंट के बारे में भी मेंशन कर दे, सिलेक्टेड कैंडिडेट को बेसिकली ट्रेनिंग होगा, जिन लोग सिलेक्टेड होगा उन लोगों का बेसिकली ट्रेनिंग होगा। लोकेशंस के बारे में यहाँ पे मैं जैसा बोल रहे TATA STEEL का ऑल ओवर इंडिया के अंदर एनी लोकेशंस में तुम्हारा बेसिकली होगा, क्योंकि यहाँ पे मेंशन नहीं किया। सो पोजीशंस यहाँ पे जैसा मेंशन किया, the positions are across locations of Tata Steel India. Okay, online application form को फिल करना पड़ेगा और यहाँ पे कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस नहीं है, no Fees करके मेंशन कर रहे हो। और लास्ट डेट जो है बेसिकली सबमिशंस का जो Last date of online application जो है बेसिकली ट्वेंटी जनवरी two thousand twenty three so उसके पहले तुमको फिल करना पड़ेगा ओके नेक्स्ट जो पॉइंट है यहाँ पे basically this is the link okay link तो प्रोवाइड कर दिया, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूँगी, बस उसमें कॉपी करना है कॉपी करने के बाद पेस्ट कर देना। पेस्ट करने के बाद यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट डिटेल्स तुम रीड कर सकते हो और डाउनलोड कर सकते हो। उसके बाद अब एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने के लिए एप्लीकेशन करके जो दिखाई देगा वहाँ पे जाके बेसिकली तुम एप्लीकेशन फॉर्म को फिल कर सकते हो। बट लास्ट डेट जो है बेसिकली ट्वेंटी जनवरी two thousand twenty three, उसके पहले तुमको ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करना पड़ेगा okay so friend I hope मैं सारी डिटेल्स कवर कर चुकी हूँ। सो वीडियो पसंद लगा तो बड़े से लाइक कर देना। ऐसा नया नया जॉब का अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। फिर से आएंगे एक नया जॉब अपॉर्चुनिटी से लेकर। So bye, take care, all the best.